चेतन जी, टॉस जीता है, पहले हाथ घुमाने का फैसला किया है, देख घुमा के यानि कि चक्का नहीं देख घुमा के विकट, बोलिंग कर रही है चांस नहीं ले रहे, क्योंकि जैसे मैंने काना है, उनको अगर 15 बीस ओवर मिल गए, तो वो डिंजरस हो जाएंगे, तो इंडियन टीम चांस नहीं ले रही है, कि ठीक है, हमें ये मैच जीतना है, हमें बल्ले बाजी मतलब नहीं अपने बैट्सन को जादा करवाने की जरूर कि इन बाजी का फैसला किया है, और टीम में एक बदलाफत होता है, क्योंकि यहां पर चेतन जी भी ताउजी बन गए है, क्योंकि जस्परीद भूमरा के फैमिली में उनका बेटा हुआ है, उनका पहला बच्चा अपने जीवन का, और ये जो है, कहीना कहीं जो है, एक खु प्रीद भूमरा के जगा मोमद चमी आटोमाटिक चॉइस यहां पर होते हैं, और मेरे पास यहां पर बीसी सीवाजी रिलीज आगी है, यहां यहां पर आगी है चोकाने वाला एक फैसला, यहां पर मुझे लग राए कि आयेगा, और नहीं, लेकिन यह नहीं है, मुझे बुमरा और शिराज कोई कठा रहस देना, यहां पर सिद्कृष्णा अंदर आएंगे, इतनी जल्दीन, अभी शमी खेलेंगे, यहां आपकी सेम टीम होनी चाहिए, कोई बदलाव नी होना चाहिए, शादूल ठाकूर, अगर आपने पहले गेंद बागी टीम, दाग देता हूँ, पाजी दाग देता हूँ, रोहिच शर्मा, शुमन गिल, विराट कोली, श्रे शहियर, इशान किशन, हार्दिक पंडिया, रविंद्र जडेजा, शादूल ठाकूर, कुल्दी प्यादव, मौमत शमी और मौमत सिराज, यह है टीम, एक बदलाव टीम में किया गया है जस्परीत बुमरा की जगा, मौमत शमी, ओवर टीम, बिलकुल ठीक बदलाव है, और इसमें आपको कई जादा सोचने की जरूरत ही नहीं थी, आपके पास चार फास्ट पोलर्स हैं, आज चार फास्ट पोलर्स को गेंदबाजी करवाएं, क्योंकि पिछले मैच में आपके जाता है, आपको कैसी जाता है, तो यहाँ बढ़ने आपके बुमरा कि है, बिलकुल और यह आपके सामने है, पूरी टीम इंडिया की प्लेंग 11 जो कि आप से कुछ देर बाद यानिक तीक तीन बजे, ने बजे ने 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 फास्ट के खिलाएं, तो आपको हास्तेकोश करता मैदान पर उतुरने वाली है इश्यक कप का दूसरा मुकाबला आपके सामने शुम्मंगेल, रोईच शर्मा, विराट कोली, श्रेश हैयक, इशान किशन, हार्दिक पंडिया पिछले मैच के स्टार, पांचवे विकेट के ले 133 रनों की साज़ेदारी और टीम को कही न कहीं, सब कहरे हैं कि पाकिस्तान बजगेई, ये इस साज़ेदारी की वज़े से, जिन्होंने 138 रनों की साज़ेदारी की थी, रविंदर जडेजा, कुल्दी, पियादव, शादूल ठाकोर, मुहम्मद शमी, मुझे लग रहा था कि शायद मुहम्मद शमी होंगे पिछले मैच म और वो हैं शादूल ठाकोर एंड हारतिक पंडिया, लेकिन ये तो बात है, नेपाल के खिलाब मैच है, चेतन जी जीतना तो तहे माना जा सकता है, लेकिन आप पाना क्या चाहोगे इस मैच में, क्योंकि पिछले मैच में हमें कई सारे जटके लगे हैं, तो इस वीकर ओपो तक बल्ले बाजी करती है नेपाल, तो आपने 5-6 के 6 गिंद बाजों को at least 5-5 ओवर, मिनिमम 5-5 ओवर जरूर करवाएं, उससे 30 होते हैं, और कितने रन बनाती है नेपाल, और उपर से शुमन, गेल, रोई, शर्मा और विराट कोली, अगर विराट कोली तक बारी आए, या सरे शेयर तक आपको बैटिंग करने का मौका मिले, तो आपके बल्ले पर बाल लगना बहुत जरूरी है, 25-25-30-30 रनवी अगर बनते हैं ना, समीप, वो confidence देता है आपको, अगर आगर आपके पिछले मैच में, पहले मैच में, आपके रन्स ना बने हो, तो बहुत जरूरी है, आपको मैच टाइम, विकेट के ओपर कितना आप रुखोंगे, वो बहुत इंपोर्टन रहे हैं, बिल्कुल, और बोलिंग से ज्यादा शायद आप बैटिंग पर नजर डालेंगे, क्योंकि आपके बैटिंग बहुत बुरी तरकी से फ्लॉप होएं, और आप चाहेंग बुर्तल, आसिफ शेक, विकेट कीपर, रोहित पोडल, जो कि सिर्फ 20-21 साल के हैं, कप्तान है, रोहित, दोनों साइट के कप्तान बाई दिवे, रोहित हैं, वो पोडल हैं और हमारे शर्माजी हैं, भीम शार्की, सोमपाल कामी, गुल्चन जहा, लंबे चौड़े कतके ग बाजबंशी, यह है नपाल की टीम, जो कि अब भारत की खिलाब पहले बैटिंग करने उतरेगी, क्योंकि टॉस जीतकर टीम इंडिया ने पहले गेंदबाजी का फैसला किया है, तो चलिए एक रिपोर्ट आपको दिखा देते हैं, इसके अलावा एक रिपोर्ट दिखाना कि आपर हो रही है? तो बेस्ट ये डिसीजन है, आप टॉस जीतो, फिल्डिंग करो, अब जो होगा, अगर मैच नहीं होता, मैच धुल जाता है, तब आपको एक पॉइंट मिला, आप क्वालोफाइ कर गें, अगर आपको कुछ ना कुछ मैच होता है, तो आपके पास सेकिंड चांस है, आप क कोई चिंता की बात नहीं है, क्योंकि धूप भी होँआ पर बड़ी जबरदस खिल रही है, और बड़ा फरक है कॉलमबो, कैंडी और पालिकल में, पालिकल में मैंने आपको पहले भी कहा है, कैरेक्टर जो है, बड़ा अलग है, कैंडी में तेज बारिश होती है, और पालि फिलाल जहां तक बात है, आज जो ये मैच है नेपाल के खिलाब, हमारी नजर किस पर होगी, इस रिपोर्ट में देखिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि टीम इंडिया यहाँपर 10-10 सकोर करे, अगर आपको एशिया काप और उसके बाद वर्ड कप में बड़ा सकोर करना इस मायूसी के लिए ये खुद जिम्मेदार है इन उदास चेहरों से नहीं चलेगा खाब नहीं बनेंगे रन तो ट्रोफी नहीं जीतेंगे सुधर जाओ, इंडिया के लिए रन बनाओ टॉप ओडर की ये तीन धुरंदर पाकिस्तान के खिलाफ फ्लॉप हो गए इनके नाम बड़े हैं लेकिन दर्शन छोटे केंडी के मैदान पर सबको उमीद थी कि ये तीनों पाकिस्तानी गिंद बाजों को सबग सिखाएंगे लेकिन हुआ एकदम उलट शाहीन हैरिस की स्विंग में ये ऐसे भसे कि सीधा पाविलियन का रास्ता पकड़ लिया एश्यकप से पहले कप्तान रोहित को अपने टॉप ओर्डर पर पूरा भरुसा था प्रेस कॉन्फरेंस में भी रोहित ने बड़ी बाते बोली थी लेकिन इन बड़ी बातों से काम चलने वाला नहीं है कप्तान सहाब अगर वर्लकप से पहले टॉप ओर्डर दुरुस्त नहीं हुआ तो वर्लकप जीतने का सपना सपना बनका रह जाएगा पाकिस्तान के खिलाफ टॉप ओर्डर के तीन बल्ले बाजों ने मिलकर 25 रनों का योगदान दिया गिल ने 10 रन, रोहित ने 11 और विराट ने 4 रन बनाए अगर सवाल यह है कि रोहित विराट जैसे सीनिर बल्ले बाज गिन बाजों के सामने बल्ला टांग देंगे तो पूरी टीम पर क्या असर पड़ेगा पाकिस्तान के खिलाफ टॉप ओर्डर का घुटने टेकने का मतलब है कि आपने नेपाल जैसे टीम को मौका दे दिया है नेपाल समझ गया है कि भारत के टॉप ओर्डर को कैसे द्वस्त करना है सुनलियाना रोहित विराट क्या कह रहे हैं नेपाल के कप्तान अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो सुपर फोर में पहुंचने की कोशिश धूमिल हो जाएगी वैसे कमाल की बात है और चेतन जी जो है पूर्फ चेर्मेन अफ सेलेक्टर्स रह चुके हैं और मैं हमेशा कहता हूँ कि BCCI President, BCCI Secretary and Chairman of Selectors इंदुस्तान के क्रिकट की तीन सबसे बड़ी कुरसिया हैं सबसे बड़ी पोस्ट हैं यरे यरे टीम इंदे पिछले दो दिन से कोई कानफेर और प्रिमज भी की नहीं की और पाकिस्तान के खिलाव मैच पोस्ट मैच पर्स कानफेरंस क्यों नहीं की इतना अज कल क्यों दूर रहते में कोश्कि YPPI घर आप डाल स्थे तह जोगा मजा आईगा जितना कम बोलो ना उतनी कम गलतिया होती है, यह आप ही लोगों ने मुझे सिखाया था चैनल में बैठने के बाद, कम बोलो, कम गलतिया होंगी, कम कॉंट्रोवर्सी में पड़ो तो जुरूट क्या देखें, कम बोलो लेकिन रन तो जादा बनाओ, रन बना लेंगे, देखे जाती हैं कम बोलो, कम बोलो थीक हुमे कोश्य रिखाया आपने जवाब देदिया, कम बोलो इसले प्रेस कॉंट्रोवर्स में नहीं आता है, बात नहीं करते हैं, वो रन भी कम क्यूं मना रहे हैं, थीस रन से जीटते हैं, मैच तो हो जाता, इशान, किशन, और 287 उनके थे लेकिन टॉप ओर्डर के बारे में बताई कि टॉप ओर्डर ने प्रेस कॉंफरेंस में जिनमें रोहिट शर्मा, शुमन गिलो और विराट कोहुली शामिल हैं चेतन जी इन तीनों से रन नहीं निकल रहे हैं, हमें पूरी उमीद है कि नेपाल के खिलाफ रन निकलेंगे लेकिन अगर नेपाल के खिलाफ बाई चांस फेलियर हो जाता है, तो यह कितना बड़ा सिट बैक होगा, रोहिट या विराट में से कोई जल्दी आउट हो जाता है, शुमन जल्दी आउट हो जाते हैं, अगला मैच अब आपका पाकिस्तान के खिलाफे दो बारा, प्रेश तो इसलिए बहुत इंपोर्टन है उनके रन बनने, वो उनके रन बनेंगे तो आटोमेटिकली पूरी टीम को कॉन्फिदेंस आएगा, अगर गल्ती से कहते हैं, हो जाता है, क्रिकेट के अंदर एक बाल चाहिए बहले बार स्काउट हो जाते हैं, तो प्रेशर डेफिनेट इस फॉर्मेट के अंदर अगर उन्होंने एक प्लाटफॉम बनाया ना, तो फिर मिडल ओर के लिए बहुत असाल हो जाता है, तो इसलिए मैं कहता हूँ कि आपके तीनों जो उपर के प्लेयर है, शुबन गेल, रोहित शर्मा, एन विराट कोली, इनको गेम टाइम और इनक कप चैंपियन भी हो, दुबाई में जीते भी है, किसी ने शायद सोचा नहीं था यहाँ पर चेतन जी, लेकिन अगर पाकिस्तान की अगर बात करें, अगर आज हमारे इन तीनों से रन नहीं आते, खातकर विराट और रोहित से, तो पाकिस्तानी खेमे में खुशी होगी ब उफ से रननी बन रहें, इवत्तियार से रननी बन रहें, बिल्कु přाथ किया सोचयोगे, अरे वो तो प्रेशर में रहें जिस बल्ले बात से रनननी बन रहता हुरा हुता, बड़े मैच के अंदर आप प्रेशर में रहते हैं, जैसे पिछला मैच यगर पाकिस्तान के खिला सबस्क्राइब नहीं बनते हैं, आपको प्रेशर तो बढ़ेगा और स्पेशली पाकिसान के खिलाफ मैच होगा, ता समीप प्रेशर तो वैसे रहता है, उसके बाद आपके रन ना बन रहे हो या आपकी विकेट्स ना आपको मिल रही हो, तो प्रेशर इतना होता है कि नीन न यहां पर स्कोर कर पाएं क्यूंकि बढ़े रोन अगर स्कोर करते हैं यहां पर नेपाल के बल्लेबास तो वो भी एक बहुत बड़ा से बैक होगा हमारी गेंद बाजो के लिए तो ऐसा होना बड़ा मुश्किल लगता है नाम्मुम्किन ही लगता है फिलाल रोहित क्या कह रह एक एक बात समझ नहीं आज तक, मैं तो क्रिकेटर पॉंट आप नहीं बात करता हूं सब्सक्राइब करते हैं, आप उनको प्रेशर में डालने की कोशिश करते हैं, और नेपाल के कफ्तान ने पिछले मैच के बाद एक स्टेटमेंट दिया था, और मुझे अच्छा भी लगा, क्या रहा है, अट लिस्ट वर्ड अराउंड क्रिकेटिंग सर्कल में हमारी पहचान हुए हम पाकिस्तान से हारे हैं, लेकिन हमारी पहचान हुए है, आज भी देखिए हम नेपाल को डिसक्स कर रहे हैं, हमने इससे पहले मुझे नहीं लगता पिछले आठ सान दस साल में कभी डिसक्स किया हो, तो अविसली जब उनका कफ्तान आएगा, वो रोहित और कर रहे हैं, तो यहां पर आप कितना स्कोर देख रहे हैं, हम नेपाल को बनाने देख, क्योंकि आप चाहेंगे कि इनको 50 में ओल आउट कर दें, क्योंकि आप अगर बोलिंग पहले कर रहे हैं, मौसम का आपको पता नहीं है, बारिश कभी भी भी आ सकती है, तो ऐसे आप च सकसेस है, क्योंकि आपने स्टेटमेंट भी देना होता है, कि आप चोड़ी टीम थी, आम बड़ी टीम थे, और अमने बड़ा प्रदर्शन किया है, समी, कोशिश तो आपकी होती है, जितनी जल्दी आप आउट कर लें, और आप 50 ओवर की गेम के अंदर, सक्सेस्फुल गे गेनबाज ही आज की है, यह कैलकुलेशन आप करते हैं, उससे पहले आउट हो जाए, नथिंग लाइट ही, बट तीन रन प्रती ओवर से ऊपर नहीं जाने देना नेपाल को, यह ऐज गेनबाज ही करूँगा, यह मेरी सोच होगी, तीन रन प्रती ओवर आप इससे ज़्या हो सकता है, बुम्रा के लेज उन्हों ने हासिल किया, उसके लिए यह थोड़ा सा गरबड हो सकता है, थोड़ा सा आज मैच से हटकर है, लेकिन इस पर बात करना बहुत जरूरी है, फिलाल एक ब्रेक के यहां पर रुखेंगे, लेकिन ब्रेक में जाने से पहले मैं आपको बतार दू कि एंडिया टीवी क्रिकिट यूट्यूब चैनल जहां पर दो तरफा बातशीत होती है, आप चेतन जी से बात कर सकते हैं, मेरे से बात कर सकते हैं, हम दुनों मिलकर हमारा पूरा परिवार जोईटीवी यूट्यूट प्र जोड़ सकता है, मैच से पहले मैच के बीच में और मैच के बात इंडिया टीवी क्रिकेट यूट्यूब चैनल पर ज़रूर साब्सक्राइब करें लाइक और शेर तो करना ही हैą तो मिलते हैं आपको छोड़े से ब्रेक के बात इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर